नमस्कार दोस्तों। दोस्तों Navin Fluorine, इसके क्वार्टर फोर के नंबर्स के आने के बाद स्टॉक में काफ़ी अच्छी तेज़ी देखने को मिल रही है। कंपनी का जो सीडीएमओ सेगमेंट है वो आज भी बहुत बड़े दबाव के तौर से गुजर रहा है और चाहे क्वार्टर ऑन क्वार्टर हो, ईयर ऑन ईयर हो, दोनों ही जगह आप देखेंगे कि उसके बिजनेस में दबाव है और मोर देन 76% की गिरावट है दोस्तों रेवेन्यू में। लेकिन उसके बावजूद स्टॉक में क्यों तेज़ी हो रही है? Navin Fluorine में अगर आप मेरे पुराने वीडियोस देखे होंगे तो आपको एक चीज़ तो पता होगी, मैं हमेशा से स्टॉक में शॉर्ट टू मीडियम टर्म थोड़ी सी कहता था कि भाई थोड़ा अनईजी है, लेकिन लॉन्गर टर्म में आपको काफ़ी अच्छी इसमें एक आप कह सकते हैं अपॉर्चुनिटी देखने को मिल रही है। और कंपनी ने जो इस बार नंबर पेश किए हैं, प्लस नंबर पेश करने के साथ साथ जो बातें कही हैं, फ्यूचर प्रोजेक्ट जो कमीशन होने वाले हैं उसको लेकर के जो बातें कही हैं, वो बहुत इंपॉर्टेंट होने वाली है। इस एक वीडियो में मैं आपको बता दूं, वीडियो को आप तुरंत से टू एक्स स्पीड में कर लें और जो वीडियो का सेकंड पार्ट होगा दोस्तों, उसमें जो इन्वेस्टर प्रेजेंटेशन में जो चार मैंने स्लाइड लगाई हैं उसकी जब चर्चा करेंगे, ऑलमोस्ट तमाम इंफॉर्मेशन आपको उसी में मिल जाएगा। और उसके साथ ही साथ जो एक लास्ट का पार्ट होता है वैल्यूएशन और फ्यूचर प्रेडिक्शन, उसको बिल्कुल मिस मत किया कि उसको मिस मत कीजिएगा, क्योंकि वो एक ऐसा पार्ट है जहाँ पे आपको ओवरऑल सार फ्यूचर में क्या हो सकता है, वैल्यूएशन कैसी है, कहाँ पे थोड़े इश्यूज है, ये आपको पूरी जानकारी मिल जाएगी। सो प्लीज़ शुरू के जो चार स्लाइड्स हैं और लास्ट का जो वैल्यूएशन पार्ट है इसे स्किप मत कीजिएगा, ठीक है। अब जिन्हें पूरा वीडियो देखना है वो पूरा देख सकते हैं क्योंकि इन्फॉर्मेशन ही एक्स्ट्रा मिलेगी, बट हाँ जो एक क्रिस्प वीडियो चाहते हैं मैं उनकी बात कर रहा हूँ। और यहाँ पर दोस्तों मैं आपको बता दूँ, कोई भी बाइंग और सेलिंग की रिकमेंडेशन नहीं है। जो भी इंफॉर्मेशन पब्लिक फोरम में अवेलेबल है वो कंपाइल करके मैंने आपके सामने लेकर के आया हूँ मैं। आप कोई भी पोजीशन बनाएं प्लीज़ अपने वित्तीय सलाहकार की सलाह ज़रूर लीजिएगा। डिस्क्लोजर एक और मैं आपको दे दूं कि मैं या मेरी फैमिली मेम्बर इस स्टॉक में इन्वेस्टेड हो सकते हैं। ये जो अभी गिरावट भी हुई थी ना, उसमें थोड़ा बहुत शायद मैं एक्यूमुलेशन भी आप, अ, इस स्टॉक में एक्यूमुलेशन हम किए होंगे। तो विजन मेरा ना इस स्टॉक में बहुत लंबे समय का है। हाँ, एक जो कंसर्न अब अभी भी है वह है चाइना की डंपिंग, और जिस तरह से यूएस के साथ ट्रेड वॉर चल रही है, आपने सुनी होगी कि भाई साहब ईवी में, स्टील्स में, इसमें बहुत भयंकर टैरिफ लगाई जा रही है। अब केमिकल को लेकर के क्या चीज़ें होती हैं या पूरे वर्ल्ड में क्या होता है, ये एक ऐसा इशू है जो अभी भी नहीं हमको पता है। तो ये एक चीज़ है जो एक बड़ा नेगेटिव ट्रिगर शायद ओपन कर सकती है, लेकिन देखिए उसके चांसेस भी थोड़े कम हैं, लेकिन हर एक चीज़ में आपकी नज़र होनी चाहिए। तो अब सीधे वीडियो के सेकंड पार्ट में लेके चलता हूँ दोस्तों। बट अगर आप इस चैनल पहली बार आए हैं प्लीज़ सब्सक्राइब का बटन दबाएं, वीडियो अच्छी लगती हो तो लाइक ज़रूर कीजिएगा और औरों के साथ शेयर ज़रूर कीजिएगा। आप ऐसा करते हैं चैनल की ग्रोथ होती है, बहुत मोटिवेशन मिलता है। तो सीधे लेके चलता हूँ वीडियो के सेकंड पार्ट की तरफ। तो दोस्तों सबसे पहले लेके चलता हूँ मैं आपको क्वार्टर फोर के जो रिजल्ट आए हैं उसके स्नैपशॉट्स एक क्विक एनालिसिस के रूप में। देखिए, जो इन्वेस्टर प्रेजेंटेशन थी वहीं से डेटा उठाया गया है, तो ये पूरा क्रेडिट उन्हीं इन्वेस्टर प्रेजेंटेशन से है। सेल्स जब आप देखोगे ना फाइनेंशियल ट्वेंटी फोर की पूरे साल भर की, उसमें आपको माइनस पॉइंट सिक्स परसेंट गिरावट देखने को मिल रही है। आपका जो ऑपरेटिंग एबिटा है उसमें अट्ठाईस परसेंट गिरावट है। एबिटा मार्जिन में आपके सात सौ बीस बेसिस पॉइंट गिरावट है, यानी कि जो गिरावट है दोस्तों, जो वीकनेस है वो अभी भी जारी है। आपका जो अब आप देखेंगे सेगमेंटल वाइज अगर आप देखोगे तो revenue growth year on year अगर आप देखोगे, स्पेशलिटी केमिकल में चौदह दशमलव एक परसेंट का जंप है। हाई परफॉर्मेंस प्रोडक्ट में अगर आप देखोगे तो सेवन पॉइंट एट परसेंट का है। और जो कॉन्ट्रैक्ट मैन्युफैक्चरिंग आप देखोगे सी डी एम ओ बिजनेस में, वो अभी भी एक सिरदर्द बना हुआ है, मोर देन 41 परसेंट गिरावट है। और ये सेगमेंट वाइज हम चर्चा करेंगे, और खास करके जो सी डी एम ओ बिजनेस है, जब तक ये एक बहुत अच्छा जंप नहीं दिखाता तब तक इस Navin फ्लोरीन में कोई बहुत बड़े चेंजेस आएंगे इसकी उम्मीद कम है। लेकिन हाँ, कुछ ग्रीन शूट्स दिख रहे हैं हमको, वो क्या है आपको थोड़ी देर में ही बताऊंगा मैं, ठीक है। अब अगर आगे, आगे बढ़ते हैं, आप यहाँ पे देखेंगे तो भाई क्वार्टर फोर के नंबर्स में अगर आप चेकआउट करते हैं उसमें चौदह प्रतिशत की गिरावट है, 602 करोड़ की सेल आई है। आपका जो, अ, अ, आपके एबिटा, ऑपरेटिंग एबिटा, उसमें 45% गिरावट है। आपके एबिटा मार्जिन में more than thousand basis point, जी हाँ, more than thousand basis point की गिरावट है। आपकी जो स्पेशलिटी केमिकल है रेवेन्यू में उसमें 26% ज़्यादा का जंप है, एचपीपी में ढाई परसेंट का, और भाई साहब सीडीएमओ में ना मोर देन 76% की गिरावट है, ठीक है। तो ये इस प्रकार के नंबर्स देखने को आपको मिल रहे हैं। अब आगे बढ़ते हैं, अब एक एक वर्टिकल के ऊपर क्या रहे परफॉर्मेंस और क्या इश्यूज रहे हैं इसमें चर्चा करते हैं। देखिए, सबसे पहले बात करेंगे हम स्पेशलिटी केमिकल की। तो इसमें आप देखोगे तो ईयर ऑन ईयर बेसिस पे 26% का जंप है, जो हमने ऑलरेडी चर्चा की है। इंटरनेशनल बिजनेस से 76% आपका बिजनेस आया है, आपका 24% बिजनेस दे रहा है इंडिया, ओके। अब अगर आप हाईलाइट जाओगे तो जो सेल्स में जंप देखने को मिल रहा है, reflect availability of full quarter capacity at Dahej, यानी जो इनका दाहेज प्लांट है वो बहुत अच्छा काम कर रहा है और फुल क्वार्टर कैपेसिटी इस बार उसने दिखाई है और हाई यूटिलाइजेशन हुआ है सूरत में, और जो नए मॉलिक्यूल का एडिशन हुआ है वो भी दिखा रहे हैं। नाउ जो एक मॉलिक्यूल ऐड हुआ है दोस्तों दाहेज में और दो इनके जो सूरत फैसिलिटी में है, ठीक है, include, included a performance material molecule for a US major. और ये जो आपको दिख रहा है ना, तीन मॉलिक्यूल की बात हो रही है, उसमें एक ऐसा मॉलिक्यूल है जो यूएस मेजर के लिए काम कराया जा रहा है, ठीक है। आप एग्रो स्पेशली केमिकल्स कैपेक्स देखेंगे तो chemical चार initiated firm order for dedicated capacity for financial 25 in place. Now 30 करोड़ रुपए का कैपेक्स दोस्तों किया गया है toward development of a completely new capability in Surat is on track और फाइनेंशियल 25 से ये रेवेन्यू जनरेट करने का शुरू भी कर देगी। और इसीलिए कहा जा रहा है जो एक फुल फ्लेज आप रिकवरी देखेंगे ना, ये फाइनेंशियल ईयर 25 के सेकंड क्वार्टर से हर कोई बात कह रहा है। अब आगे बढ़ते हैं, ये तो हो गया आपका speciality chemical business. Now what's next, देखिए ये है हाई परफॉर्मेंस प्रोडक्ट में अगर चर्चा करेंगे तो भाई साहब यहाँ पे आपको फ्लैट है, 3% जंप है, बट ये ऑलमोस्ट फ्लैट है। 58% आपका धंधा इंटरनेशनल मार्केट से आ रहा है, 42% का धंधा आपका भारत से ही आ रहा है। और इफ कंसोलिडेटेड फाइनेंशियल्स की बात हो रही है, नाउ जो सेल्स में बढ़ोतरी हुई है, ये जो आर थर्टी टू कैपेसिटी कमीशन हुआ है दोस्तों, ये जो लोअर एक्सपोर्ट रियलाइजेशन है इसको ऑफसेट कर रहा है, ठीक है। अब आप देखिए जो रेफ्रिजरेंट गैस मार्केट है वो रिकवरी के साइन शो करते हुए दिखा रही है, ग्रेट। जो H F O plant establish है दोस्तों, एक आप कह सकते हैं एक, आप कह सकते हैं एक गैस होती है, हाइड्रोफ्लोरो करके कुछ उनका नाम होता है, ये उसकी बात कही जा रही है। अब हमको कोई पीएचडी तो करना नहीं है, बस हम एक मान लेते हैं कि एक प्रोडक्ट है। Sales slightly higher than previous three quarter, यहाँ से ना जो पिछले तीन क्वार्टर से ज़्यादा अच्छे बिजनेस आए हैं, ठीक है। और आप देखें कुछ ये, ये जो ए एच एफ कैपेक्स की बात हो रही है, इसके एनालिसिस हम थोड़ी देर में करेंगे क्योंकि ये एक इंपॉर्टेंट फैक्टर है। ये फाइनेंशियल 25 के अंत तक ये कमीशन हो जाएगा। आप देखें जो एडिशनल आर थर्टी टू कैपेसिटी है दोस्तों, जो 82 करोड़ रुपए की कैपेक्स की बात कर रही है, ये अभी भी स्केड्यूल है और ये फरवरी 2025, जी हाँ फरवरी 2025 को ये कमीशन हो जाएगी, ऐसी बात कही जा रही है। अभी आर थर्टी टू ये सब में हम थोड़ी देर में चर्चा करेंगे। अभी यहाँ रिपोर्ट फटाफट है तो मैं बोला एक बार क्विक आपको कर देते हैं ताकि आपको एक जो बढ़ोतरी हुई या गिरावट हुई है उसकी समझ हो जाए। अब आते हैं भाई साहब एक ऐसे बिजनेस में जो एक बहुत बड़ा सरदर्द बना हुआ है, सीडीएमओ। 76% जहां 203 करोड़ का धंधा था भाई साहब वो घट के मात्र 48 करोड़ हो गया है। आप इंटरनेशनल बिजनेस में लगभग 15% का धंधा करते हो, भारत में 41% का धंधा करते हो, ठीक है। अब deferral of molecule impacted quarter four, और ये मतलब क्या होता है, ये बड़ा कठिन वर्ड है, इसके तो सीडीएमओ के ऊपर हम अलग से चर्चा करेंगे, ठीक है। तो हम ना इसको यहीं पे छोड़ देते हैं, ठीक है, क्योंकि इसके ऊपर थोड़ा अच्छे से हमको चर्चा करनी ज़रूरी है। नाउ नेक्स्ट, तो देखिए यहाँ पर सेगमेंट वाइज चर्चा है जो हम ऑलरेडी कर चुके हैं, बट जिसे पॉज करके पढ़ना है वो पढ़ सकता है, बट हम ऑलरेडी चीज़ें इसमें कर चुके हैं। हमारा मेन फोकस है ये। अब आप देखें जो नवीन मॉलिक्यूलर है दोस्तों, उसने फोर्टी, फोर एटी मिलियन यानी 48 करोड़ रुपीस की बात कही है, 76% गिरावट है ईयर ऑन ईयर। ये सीडीएमओ के बिजनेस की बात हो रही है, ठीक है। अब क्यों हुआ है, क्योंकि देखिए जो molecule referral molecule in quarter four led by weak business performance, business में कमी है। नाउ There was an order visibility from existing MSA with a European CDMO major. हाँ, एक ऑर्डर विजिबिलिटी दिख रही है सीडीएमओ में, एक यूरोपियन मेजर से एक कॉन्ट्रैक्ट की बात कही जा रही है दोस्तों फॉर फाइनेंशियल 25। और company, the company has a strong late stage pipeline और कमर्शियल अपॉर्चुनिटीज। तो ये एक चीज़ जो मैंने आपसे कहा था ना कि सीडीएमओ बिजनेस में आपको एक ग्रीन शूट शायद देखने को मिले, ये उसी की बात कही जा रही है, लेकिन इसमें थोड़ा समय लगेगा दोस्तों, ठीक है। Now CGMP capex of 2.9 billion rupees approved by the board of directors, ठीक है, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स द्वारा एक कैपेक्स को भी अप्रूव किया जा चुका है with a phase one outlay of rupees 1.6 billion, जो, जो आप कह सकते हैं साइकिल है करंट ईयर फाइनेंशियल 25 में ये अप्रूव हो जाएगा, कमीशन हो जाएगा दोस्तों। तो आप कह सकते हैं कैपेक्स की बात हो रही है, बात हो रही है भाई साहब कि, अ, कंपनी के पास कुछ कॉन्ट्रैक्ट भी आने वाले समय में, बट ये फ्यूचर की बात है, अभी कुछ नहीं हो रहा है। और यही कारण है कि सीडीएमओ में इतनी भयंकर आपको वीकनेस देखने को मिल रही है। और बाकी आप देखें तो यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट नोट है दैट जो डोमेस्टिक सेल है दोस्तों वो 34% निकल के आई है टोटल रेवेन्यू की क्वार्टर फोर में, जबकि जो 66% है वो एक्सपोर्ट्स थी। और ये देख रहे हैं आप, वो पहले 78%, यानी जो एक्सपोर्ट से पहले 78% रेवेन्यू जनरेट होता था वो वहाँ 66% हो रहा है। और जो डोमेस्टिक सेल है दोस्तों हाई परफॉर्मेंस प्रोडक्ट की वो 42% निकल के आई है, और जो स्पेशलिटी केमिकल बिजनेस है वो 24%, और जबकि नवीन मॉलिक्यूलर के लिए ये 41% है। अभी भी वो जो सीडीएमओ का जो बिजनेस है इनका वो मेजर चंक है दोस्तों इनके यहाँ पे, ठीक है। अब आप आगे बढ़ते हैं यहाँ पे, अब आप देखें now campaign deferral again hit CDMO. अभी इसमें सीडीएमओ में थोड़ी अच्छी चर्चा कर लेते हैं, लेकिन पाइपलाइन जो है वो अभी भी स्ट्रांग है, ऐसा क्यों कहा जा रहा है? आप देखें भाई इनके बिजनेस सेवेंटी सेवन हम कई बार देख चुके हैं। अब आते हैं यहाँ पे, कहाँ पे हम आते हैं, यहाँ पे जो हमारे लिए इंपॉर्टेंट वर्ड है ये मैनेजमेंट जो है वो लगातार फोकस करता दिखाई दे रहा है दोस्तों, making the business less lumpy by building a fair mix of early और लेट स्टेज मॉलिक्यूल्स। देखिए कंपनी का फोकस ये है कि एक ऐसा मिक्सचर बनाया जाए ताकि जो अर्ली और लेट स्टेज जो मॉलिक्यूल्स हैं उसका जो बिजनेस है वो हमको मिलता जाए, और expects a gradual buildup in revenue over the next couple of quarter, ताकि जो वॉलेटिलिटी है ना ये भाई साहब थोड़ी सी कम हो जाए। और यही कारण है कि जो लेट स्टेज मॉलिक्यूल है दोस्तों इमर्जिंग, उसकी एक स्ट्रॉन्ग पाइपलाइन कंपनी रखी हुई है, ठीक है। और अगर आप आगे देखोगे तो जो नवीन फ्लोरीन है दोस्तों, it expects some decent size revenue to kick in जो फाइनेंशियल 25 में कही जा रही है, क्यों यूरोपियन सीडीएमओ के साथ जो मिला जा रहा है, and 3 molecules with Fermion which will be 3 से 4 गुना रहेगा, 2 से 3 गुना रहेगा दोस्तों 24 में। और आप कह सकते हैं कि जो 25 26 है वहाँ से अच्छा बिजनेस आएगा।
तो जो सी डी एम बिजनेस है ना वो फाइनेंशियल 25 और 25 26 से आपको काफ़ी अच्छी रिकवरी दिखाई देगा, यानी कि थोड़ा अभी समय लगने वाला है इन चीज़ों में। और इसीलिए मैं कह रहा था कि सी डी एम में हमें थोड़ा सा काम करना पड़ेगा। अब देखिए ये कुछ कौन-कौन से भाई, अगर आप इसे देखना चाहते हैं, मैं लिख तो दिया हूँ, मैं पॉज करके रखा रहूँगा। अब मैं इसको नीचे लेकर के जा रहा हूँ। ऑलरेडी बहुत सारी चीज़ें हम ऑलरेडी प्राइसिंग हम चर्चा कर चुके हैं, लेकिन फिर भी जिन्हें पढ़ना है वो पढ़ सकते हैं। मैं इसे धीरे धीरे नीचे लेकर के जाता हूँ, जिन्हें पढ़ना होगा वो पढ़ लें। अब आते हैं मेन चीज़ में, क्या भाई साहब वैल्यूएशन और फ्यूचर प्रेडिक्शन। जी हाँ, वैल्यूएशन और फ्यूचर प्रेडिक्शन क्या है आप देखिए तो जो रेफ्रिजरेंट गैस सेगमेंट है वहां से आप कह सकते हैं कुछ पॉजिटिव डोमेस्टिक प्राइसिंग देखने को, ट्रेंड देखने को मिल रहा है। किसके लिए? आर थर्टी टू के लिए। और जो कंपनी का प्लान है दोस्तों कि अपनी कैपेसिटी को हम डबल कर लेंगे, वो भी अभी भी ट्रैक में है। तो ये एक काफ़ी अच्छी चीज़ है दोस्तों फ्यूचर को लेकर के कंपनी के। अब आप देखिए जो कैपेसिटी एक्सपेंशन की बात की जा रही है वो एक्सपेक्ट ये किया जा रहा है ये फरवरी 2025, फरवरी 2025 तक ये कंप्लीट हो जाएगा। फर्दर स्टेबलाइजिंग द जो हनीवेल प्लांट है दोस्तों, ये काफ़ी बड़ा रिलीफ लेकर के आया कंपनी के लिए जो बहुत समय से स्ट्रगल कर रहा था, ठीक है, विद दैट यानी और हेंसफोर्थ हम ये एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि एक ग्रेजुअल, एक धीरे धीरे आपको बढ़ोतरी रैंप अप देखने को मिलेगा। At some point a decision on debottlenecking will be taken up, ठीक है। तो भाई साहब ये हनीवेल प्लांट में इनके जो इश्यूज चल रहे थे वो भी काफ़ी हद तक अब रिजॉल्व हो दिखाई दे रहे हैं। ये एक वेलकम प्रोडक्ट था। अगर आपको याद हो पिछले क्वार्टर में इसके कारण बहुत परेशानी हुई थी। अब आगे है in the case of speciality segment, अगर स्पेशलिटी सेगमेंट की बात कही जाए, a ramp up in two M P Ps और एक एग्रो केमिकल, एक agro speciality facility remain a function of recovery in the agrichem sector, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए which should pace up in H two, second half में ये रिकवरी देखने को मिल जाएगी आपको जो एग्रीकेम सेक्टर में जो हम कहाँ से रिकवरी बात किए जा रहे हैं। और बात करें एट प्रेजेंट 80% जो कंपनी की स्पेशल बिजनेस है दोस्तों ये एग्रोकेम से ही आती है, और यही कारण है, और आपको पता होगा कि एग्रोकेमिकल में अभी कितने ज़्यादा इश्यूज चल रहे हैं, तो ये एक वेलकम स्टेप है, ये एक पॉजिटिव चीज़ है। नाउ the management has shown confidence in the CDMO order. Company ने सीडीएमओ बिजनेस के जो ऑर्डर हैं उसमें थोड़ा कॉन्फिडेंस शो किया है, खास करके जो लेट स्टेज मॉलिक्यूल है। In this direction the company has completed a validation campaign for a late stage drug for a UK pharma major. और कंपनी इस डायरेक्शन में क्या काम किया दोस्तों, एक वैलिडेशन कैंपेन भी स्टार्ट किया था लेट स्टेज ड्रग के लिए यूके फार्मा के लिए क्वार्टर फोर में।
It has also secured a purchase order for validation campaign for a late stage drug for a pharma major in the EU. ठीक है, अब भाई यूके अब अलग होगा यूएस से, ईयू से, यूरोपियन यूनियन से, इसलिए दोनों अलग है ना, बता दूं। Now the supply arrangement with Fermon is also expected to contribute second of financial 24। इनका एक बहुत बड़ा आप कह सकते हैं कॉन्ट्रैक्ट, आप कह सकते हैं इनका क्लाइंट है फेरमोन, वहाँ से सेकेंड हाफ फाइनेंशियल 24 से जो, जो सप्लाई एग्रीमेंट हुआ है वो भी कंट्रीब्यूशन आना शुरू हो जाएगा। Now to support some of this campaign, एक चौथी C G M P facility should be handy when it get commission end of financial year 25 तक जो कमीशन हो जाएगी, तो ये भी एक काफ़ी पॉजिटिव चीज़ होगी कंपनी के लिए। तो फ्यूचर इट्स गुड, करंट में आपको देखने को मिल रहा होगा, शॉर्ट टर्म में नो डाउट मुझे लगता है पेन देखने को मिलेगा। Now given the lumpy CDMO contribution the gross margin profile can fluctuate. ठीक है, सेट जो मैंने कहा था ना कि ये लेट स्टेज और अर्ली स्टेज की हम बात करें वो इसलिए कर रहे हैं कि भाई साहब सीडीएमओ में जो कंट्रीब्यूशन है ना वो बहुत ज़्यादा लंपी रहा है, जिस कारण जो ग्रॉस मार्जिन प्रोफाइल है वो फ्लक्चुएट होती है। But however we see a gradual improvement in EBITDA margin as volume growth pick up in other two segment. ठीक है, भले ही सीडीएमओ में इश्यूज हो रहा, लेकिन कंपनी का जो अदर टू था दोस्तों, स्पेशलिटी केमिकल भी और कंपनी का जो हाई परफॉर्मेंस प्रोडक्ट था, उससे काफ़ी हद तक चीज़ों को ठीक किया है। अभी आप देखेंगे तो स्टॉक 21 टाइम्स ऑफ इट्स, आप कह सकते हैं, अब ईवी और एबिटा में ट्रेड कर रहा है दोस्तों फाइनेंशियल 26 के अर्निंग में, और 29% अपने बिलो हाई में ट्रेड कर रहा है जो उसने सितंबर 2023 में बनाया था। ठीक है, और जब वैल्यूएशन को देखें बोथ ऑन एन एब्सोल्यूट और रिलेटिव बेसिस में has significantly moderated and present a good level for accumulation. और जो ये गिरावट है आपको देखने को मिल रही है, और जो आप कह सकते हैं एक लगातार जो कंपनी एक समय बिता रही है स्टॉक प्राइस को, ये एक्यूमुलेशन के लिए बहुत अच्छा हो सकता है। ठीक है, अब आप देखें जो लॉन्ग टर्म दोस्तों थीसिस है कंपनी की is that it is directionally moving towards a higher value added business mix with, with better margin और लोअर साइक्लिटी। ठीक है, तो भाई साहब अगर ऐसा होता है, ये बोल रहे हैं अगर ऐसा होता है कि हायर वैल्यू एडेड प्रोडक्ट में आ जाओगे, मार्जिन बेटर हो जाएंगे और साइक्लिटी कम होगी, आपको पता है स्टॉक में बड़ी तेजी होगी। यहाँ तक जुड़े रहे, बहुत बहुत धन्यवाद। ये स्टूडियो का अंत है। जय हिंद।